एलो प्यारे बच्चेव, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत आप सभी लोगों का B.S.P. Pharmacy में और बेटा, आज हम लोग बात करने वाले हैं पैथो फीजियलोजी के important questions के बारे में जैसे कि आप लोगों को बायोगों को बायोगों के important questions के बारे में बताया गया था उसके बाद में आपके complete short question match हुए बेटा और आपके दो long question भी उनी questions में से आ गए है तो that was enough part मतले कि अगर जो आपको 10 से 12 question बताई जाएं और उसमें से आपको बेटा लगबग 8 से 10 question exam में मिल रहे हैं तो बहुत है ना देखो 35 नंबर का और 20 नंबर का 55 नंबर का तो लगबग लगबग वहां से आपको मैं बोलू तो 60-62 नंबर का आपको exam में match हुआ है चीके तो देखे अब हम लोग ऐसी बेटा pathophysiology के बारे में बात करेंगे pathophysiology के मैं बात करूँ तो मैं कुछ disease आप लोगों को लिखाऊंगा यानि कि बताऊंगा यहां पर जो कि कि आपके exam point of view से बेटा important है जैसे सबसे पहले अगर जो हम लोग बात करें बेटा asthma, asthma exam point of view से बेटा बेहत जादा important है asthma, then cancer, cancer भी आपका बहुत जादा important है और repeated time exam में पूछा गया है आगे अगर जो हम लोग बात करें बेटा AIDS, AIDS के बाद में Parkinson disease, यह बेटा बहुत important होने वाला है आपका Parkinson disease चीके, AIDS, उसके बाद में Parkinson disease, then आपको बेटा तयार करना है Peptical sir, क्या जाएगा बेटा next question आपका anemia, anemia में आपको दो anemia तयार करने, एक तो sickle cell anemia और दूसरा बेटा आपका iron deficiency anemia ठीके, iron deficiency anemia और sickle cell anemia अगर जो हम बात करूँ इन दोनों के comparison में तो maximum time आपसे iron deficiency पूछा गया है बट sickle cell भी आया है exam में तो बेटा इसको भी तयार कर लेना pathogenesis of cell injury, first unit से आपका ये question important है unit number one से pathophysiology of cell injury, CHF congestive heart failure बेटा आपका then आपका जाएगा epilepsy, epilepsy भी repeated time exam में question आया है और बेटा last आपका जाएगा hypertension, ये कुछ important questions हैं जो बेटा आपके 7 और 10 marks के, 7 और 10 marks यानि कि आपका section B और section C के लिए important है, इसके अलाबाद दो number के question को बेटा अगर जो में बात करूँ two marks के question, तो pathophysiology बेटा two marks के question मतलब कि ऐसे पूछेगा जैसे आपके mcqs, और mcqs specifically born lies nota, possible task, तो आप लोग अगर जो in disease को तयार कर लेते हैं, तो इनी में से आपको लगबग 5 से 6 very short भी देखने को मिल जाएगे, चीके, और जो biochemistry का था कि paper match कैसा हुआ, कि इतने questions हुए, उसके लिए मैं से separate video बना दूँगा, चीके, अभी के लिए फिलाल आप लोगों को इन questions को तयार कर लेना है, यह complete PDF आप लोगों को मैं telegram पर upload करा देता हूँ, चीके, BSV pharmacy के नाम से telegram channel है, वहाँ पर जाईए, आप लोग follow किजिए, क्योंकि वहाँ पर भी daily basis पर update हम लोग डालते रहते हैं, चीके बेटा, और otherwise BSV pharmacy official app आप डाउनलोड कर सकते हो, और वहाँ से आप लोग जा करके course में enroll कर सकते हो, painkiller batch में, painkiller batch में बेटा क्या है, कि आप लोगों को marathon classes मिलेगी, चोकि कि आज हो गई है, बट उसका recorded format और उसके notes भी आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएंगे, उसी के side में ही completely, जिस पर offer चल रहा है, आप लोग coupon code apply कर सकते हो, painkiller batch पर, क्या coupon code है, BSP 123, BSP 123 coupon code apply कीजे, और आप लोग, जो painkiller का price है, batch का बहुत low है, और उसमें भी आप लोगों को offer देखने को मिलेगा, चीके ब बेटा, वीडियो को जाधा बड़ी नहीं करेंगे, आप लोग अपनी preparation continue रखे, all the very best for your preparations बेटा, और मिलते हैं ऐसे ही exam point of view से, और आप लोग याद रखेगा बेटा, आप लोगों की HAP and organic की marathon का timing, आप लोगों को पता लगी गया होगा, तीन तारिक को आपकी, sorry, दो तारि chemistry की marathon होगी मेरे साथ में, ओके बेटा, तो stay connected with BSP pharmacy, BSP pharmacy है साथ, तो डरने की है क्या बात, ओके बेटा, all the very best for your preparation, bye-bye everyone, thank you so much, ओके बेटा, bye-bye